Hello friends, welcome to back my channel. आप सभी को स्वागत है फिर से एक न्यू टॉपिक के साथ। जैसे कि आप लोगों को थंबनेल देखकर पता चलेगा आज का वीडियो कैसा रहने वाला है। बेसिकली आज मैं उन व्यूअर्स के लिए वीडियो लेके आया हूँ जिनकी डिमांड थी, जिन्होंने हमें बार बार मैसेज किया, कमेंट सेक्शन में कमेंट किया, उनके लिए वीडियो है। और जिन भाई को इंटरेस्ट है इस वीडियो से तो वो भी इस वीडियो के देखिए, क्योंकि मैं हर व्यूअर्स के लिए वीडियो लेके आता हूँ। और मैं पिछले वीडियो में जो ये भी बिल के फॉर्मेट पे काम कर रहा हूँ, क्योंकि ये बिल है, मतलब एक प्लम्बर की बिल है जो आप प्लम्बर को काम देते हो एज पर site, तो उसका शेड्यूलिंग है कि मतलब किस किस स्टेज पे कितना अमाउंट हमें देनी चाहिए, ठीक है, कितना अमाउंट हमें होल्ड करनी चाहिए, ठीक है, और प्लम्बर का कितने तरह का बिल हम बना सकते हैं, ये सारी चीज इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आप लोग, आप सभी से। ओके, तो आप बने रहिए इस वीडियो में बिना टाइम वेस्ट किए, राइट। तो हम क्या करें, मैंने एक रफली डाटा आप लोग, पहले तो आप दो तरह के बिल बनती है, एक हमारा लमसम बिल होता है, एक हमारा आइटम वाइज बिल होता है, ठीक है। लमसम बिल का मतलब क्या है, एक मैं एग्जांपल देना चाह रहा हूं। सपोज आपने अपने घर से आपको एयरपोर्ट जानी है, तो आपने क्या क्या टैक्सी, और अगर टैक्सी तो आपको एयरपोर्ट जानी है, तो टैक्सी वाले को पहले से पता है कि हम अगर इसको एयरपोर्ट पे अगर हम लेके जाके हम छोड़ेंगे, ड्रॉप करेंगे, तो उसकी चार्जेस 500 रुपीज है, राइट। समझ गया? ये हुआ मेरा लमसम, क्योंकि अमाउंट पहले से फिक्स है, समझ गया। अब आइटम वाइज का मतलब क्या है, आपने फिर से की टैक्सी, ठीक है, अब टैक्सी क्या आपको छोड़ने का बात था एयरपोर्ट पे, लेकिन जब आप एयरपोर्ट पे गए तो आपने कहा नहीं मुझे यहां से बहुत नजदीक है, मुझे लाल किला घुमा दो। तो अब वहां पे क्या करेंगे, वो ड्राइवर सब लगाएंगे ब्रेक, वो ये कहेंगे नहीं लमसम में बात था, यहाँ लाके छोड़ने का बात था, इसका मुझे 500 रुपीज आपको देने का बात था, ठीक है। तो अगर आप आगे अगर लेके जाओगे तो उसका एक्स्ट्रा अमाउंट लगेगा। एक्स्ट्रा अमाउंट कैसे लेगा, पर किलोमीटर के हिसाब से। तो वही लमसम और एक आइटम वाइज बिल में यही अंतर है। अब अच्छे से समझना, फिर से वीडियो देखना, आपको समझ में आ जाएगा मैं किस पर्पस पे समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो उसी तरह से दो तरह के बिल बनते हैं। पास में बहुत सारा बिल्डिंग पहले से बनी हुई है या आपके आसपास में कंस्ट्रक्शन हो रही है। मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि लमसम लिया हूं, ये रफली डाटा है, कोई आपकी ये फिक्स अमाउंट नहीं है, ठीक है। इसलिए आप ये मत सोचिएगा कि ये फिक्स अमाउंट है। सिर्फ मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि इस वाले अमाउंट को हम बिल फॉर्मेट में जाके कैसे पुट करें और वहां से ऑटो शेड्यूलिंग कैसे करें। आपके कंपनी या आपके शहर या आपके सिटी के अकॉर्डिंग जो भी रेट फाइंड होता है तो आपका रेट टोटल निकल के आएगा, ठीक है। या आप टोटली एक लमसम में अगर बात करें, जैसे 1000 स्क्वायर फीट है तो आपने प्लम्बर भाई को बोल दिया ये इतना 2 किचन है, 4 बाथरूम है, 6 ये है, आईसी चैम्बर है और वाटर टैंक फिटिंग है, एक रेन वाटर हार्वेस्टिंग है। तो क्या है कि आपके पड़ोसी के आसपास बिल्डिंग पहले से बनी हुई है, राइट, समझ रहे हो। तो वहां पे सपोज उसने 2 या 2.5 लाख रुपया दे दिया, तो आपके पास एक अमाउंट आ गया 2.5 लाख रुपया, तो वो हो गया आपका lump sum amount. Lump sum amount का मतलब क्या हुआ कि आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, इतना सारा काम आपने दिखा दिया, वो आपको 2.5 लाख में कंप्लीट करके देंगे। और आइटम वाइज का क्या मतलब है, कुछ नहीं पता हमें कितना काम होना है या नहीं होना है। सपोज अभी हम बात करते हैं, अभी 2 बाथरूम है, हो सकता है 2 बाथरूम बाद में फ्यूचर में और बने, वो बाथरूम भी और हमारा बने, तो इसमें आइटम वाइज में कोई फिक्स नहीं होता, इसलिए हम एक आइटम वाइज रेट को फिक्स कर देते हैं कि एक किचन बनाएंगे तो 15,000 लेंगे, एक बाथरूम आपका बनाएंगे तो 20,000 रुपया लेंगे, अगर एक पेंट्री का काम हम आपको कंप्लीट करके देंगे तो उसका हम 5,000 रुपया लेंगे, एक ऐसी चैम्बर अगर हम आपको कंप्लीट प्लास्टर ग्रोटिंग वगैरह करके देते हैं तो हम 5,000 लेंगे। तो इस हिसाब से आइटम वाइज रेट होता है। आपको कोई भी सुविधा नहीं, मतलब कोई भी दुविधा नहीं है इसमें आप लोगों को, क्योंकि अगर आपका लमसम अमाउंट है तो आप डायरेक्ट इस बिल में, अगर लमसम अमाउंट है तो डायरेक्ट इस बिल में यहाँ पे आपको पुट करनी है अमाउंट, और ये ऑटो शेड्यूलिंग करके देंगे। ये स्टेजेस है, ये परसेंटेज है, कितना कितना हमें देना है और कितना पैसा हमें होल्ड करनी है, ये सारा चीज डिटेल है, इसी वीडियो में आपको सीखने को मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करना, ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा पाए, ठीक है। और बिल्कुल फ्री है, मैं फ्री में सिखाता हूँ, तो आप लोगों से बहुत ही ज्यादा उम्मीद होता है हमें कि एक लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करके जाओगे, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, एस्टिमेट शीट पे फिर से आते हैं। तो आपको समझ में आ गया दो तरह के बिल आता है, ठीक है। यह एक पर्पस और भी होता है कि आप प्लम्बर को काम देने से पहले आप उनके पास कोटेशन मांगते हो। सपोज आप क्या मांगते हो, कोटेशन मांगते हो। कोटेशन का मतलब क्या हुआ कि उसमें रेट फाइंड क्या हुआ रहता है और उसमें एक क्लाइंट का सिग्नेचर होती है और एक हमारा ये जो भी हमारा ये वेंडर्स होते हैं इनका सिग्नेचर होते हैं, दोनों के बीच जो भी हमारा बातचीत होती है उसके अकॉर्डिंग हम काम ले लेते हैं। जैसे कोटेशन का मतलब क्या, रेट उसमें फाइंड क्या रहता है, आइटम वाइज के लिए होता है। सपोज आपने दो किचन बनाई है, एक किचन का रेट उसमें लगाया होता है, बाथरूम का रेट दी होती है, तो वहां से क्या होता है कि हमें एक ये एक्सेल सीट पे इस तरह आपको डाटा बनानी है, और अगर आइटम वाइज है तो किचन कितना है इतना है, तो उस कोटेशन में किचन का दाम दे रखा होगा फिटिंग आइटम्स की, कंप्लीट वर्क की, ये फिर बाथरूम। समझ रहे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि कोटेशन से आप रेट इसमें पुट कर देना है या जो जो है, तो आपको एक टोटल बजट आ जाएगी यहाँ। अब बिल की बात आती है, ये बिल है हमारा, देखो RF bill number 1, ये बिल को बनाते कैसे हैं अभी सीखेंगे इस बिल को बनाने के लिए, ठीक है। तो अब क्या है, कॉन्ट्रैक्टर नेम ABCD, लेकिन आपको अगर वहां से कंप्लीट इसको करना है तो देखो इक्वल प्रेस करना, मैं इसलिए बता रहा हूं कि साथ साथ आप सीखो। इक्वल प्रेस किया, then मैं एस्टिमेशन शीट पे जाता हूं और यहाँ पे क्या वर्किंग साइट, ये यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर नेम, इसको करोगे और इंटर लगानी है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया कॉन्ट्रैक्टर नेम रामलाल, मैंने रामलाल दिया है, आपका जो फेवरेट है आप अपने अकॉर्डिंग करो, राइट। अब इंजीनियर नेम क्या है, मैंने वहां पे इंजीनियर नेम नहीं दिया है, आप यहाँ पे इंजीनियर नेम दे सकते हो। नीचे मैंने लिखा है वर्किंग साइट, ठीक है। एक मैं लिंक करना बता दिया आपको, इस तरह आप लिंक कर सकते हो, ठीक है। अब वर्किंग साइट क्या है, मैं इक्वल लगाया, ठीक है, मैंने इक्वल लगाया, सॉरी ये तो इंजीनियर नेम है, तो इंजीनियर नेम जो है वो कर देना। अब वर्किंग साइट यहाँ पे हमारा, तो इक्वल प्रेस करेंगे, then फिर एस्टिमेट शीट पे जाएंगे और यहाँ से अगर आप कंपनी में काम करते हो तो, अगर आप एक क्लाइंट हो तो आप टोटल अमाउंट जाकर डायरेक्टली आप पुट कर सकते हो, ठीक है। एस्टिमेशन शीट है ये हमारा वर्किंग साइट, इसको इंटर कर देंगे तो हमारा वहां पे लिंक हो जाएगा, वर्किंग साइट न्यू दिल्ली आ गया, राइट। अब देखो इंजीनियर नेम किस इंजीनियर के थ्रू बनाया गया, अगर आप सेल्फ हो, आप क्लाइंट हो तो अपना नाम डाल दो, या कोई जिस कंपनी के लिए काम करता है जो इंजीनियर, वो उस इंजीनियर का इसमें, क्योंकि बिल चेक करने वाले को पता होनी चाहिए कि ये किस इंजीनियर ने बनाया, राइट। अब बात करते हैं कॉन्ट्रैक्टर की, ये क्लाइंट की। अगर क्लाइंट भाई है तो टोटल आपको अमाउंट पता हो जाएगा, ठीक है। तो इस अमाउंट को अगर आप जो भी है इस अमाउंट में आपको फिल कर देनी है, तो उसी हिसाब से सपोज मैं यहाँ पे 25,000 कर देता हूँ, सपोज मैं 25,000 कर दें तो ये 25,000 के अकॉर्डिंग हमारा आ चुका है शेड्यूलिंग, जिसमें कि 25,000 आ गया, ठीक है।
तो इतना अमाउंट हमारा रिसीव्ड हुआ है, टोटल बैलेंस इसमें दिखा देगा, क्योंकि 25,000 का काम था जिसमें कि 1250 रुपये ले चुका है, तो यहाँ पे बताएगा 23,750 रुपये। समझ गए कितना इजी है। आप कुछ भी इसमें काम करोगे आपको ऑटो शेड्यूलिंग दे देगा, आपको माथा पेची करने की जरूरत नहीं है, राइट। बस अब ध्यान से देखना मैं कहना क्या चाहता हूँ। फिर से गए तो आपको ये अमाउंट है, अमाउंट को कैसे लिंक करना है, एक सेकेंड, ठीक है, इक्वल लगाना, इक्वल लगा के एस्टिमेट शीट पे जाओ। इस एस्टिमेट शीट पे गया और अमाउंट पे क्लिक करके then enter press करोगे तो ये अमाउंट आपका पुट हो जाएगा, राइट। अब हम बात कर लेते हैं ये मैंने बनाया कैसे। सबसे पहले बिल आप अगर बनाते हो कंपनी के लिए तो यहाँ पे आप अपना कंपनी का नाम दोगे, राइट। फिर यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर नाम दोगे, फिर इंजीनियर, किस इंजीनियर के थ्रू बनाया गया है यहाँ पे आप इंजीनियर का नाम दोगे, ठीक है। अब मैंने टोटल अमाउंट यहाँ पे इसलिए रखा है क्योंकि इसी अमाउंट का सारा खेल है इसमें, राइट। इसी अमाउंट से और परसेंटेज से मैंने पूरा एक्टिविटी कंप्लीट करके रखा। अब scope of work, scope of work क्या, प्लम्बिंग है तो आपने प्लम्बिंग दिया। अगर आप इलेक्ट्रिकल वर्क है तो इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग में कोई डिफरेंसेस नहीं है, सिर्फ वर्क आपका चेंजेस हो जाएगा, वर्क की स्टेजेस अलग होगी, आपका वर्क अलग है, उसका वर्क के नेचर अलग है, तो आप यहाँ पे इलेक्ट्रिकल फिल करोगे। बिल फॉर्मेट दोनों सेम ही रहेगा। ये है अच्छी तरीका, मतलब गुड तरीका। एक और तरीका, मतलब और दो तरीका है बिल बनाने के, मतलब बिल बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। वो दो तरीका और मैं लेके आऊंगा आप लोगों को लेकर, ठीक है। जो बेस्ट तरीका था, जो इजी मेथड था, तो वो इजी मेथड आप लोगों को लेकर मैं आया हूं अभी जो बात कर रहे हैं इस वीडियो पे, ठीक है। तो अब देखो working site New Delhi, plumbing work था, प्लॉट साइज में लिख दिया, डेट लिख दिया। ये सब करते कैसे, मर्ज एंड सेंटर से होता है, मैंने काफी वीडियो में बता रखा, ठीक है। अब क्या है, ओवरहेड अमाउंट, टोटल अमाउंट है ये हमारा, ये हमारा परसेंटेज, स्टेजेस ऑफ परसेंटेज, मतलब कितने कौन कौन सी स्टेजेस पे कितने परसेंटेज हम देंगे। अमाउंट है हमारा ये टोटल, इस परसेंटेज के अकॉर्डिंग ये अमाउंट होगा। अगर हम टोटल अमाउंट का 5% करते हैं तो ये अमाउंट आएगा। फिर यहाँ पे होगा क्या, एक्चुअली मैंने क्लेम परसेंटेज दिया है। अब क्या है कि आपने किसी को, आपके घर में कोई फंक्शन है, सपोज आपने किसी लेबर को बुला के लाया चौक से, ठीक है, आपने उससे बात कर लिया कि अगर ये पूरा घर आप सफाई कर देते हो तो आपको मैं 5300 रुपया दूंगा, समझ रहे हैं? अगर आप ये पूरा घर सफाई कर देते हो तो मैं आपको कितना दूंगा, 5300 रुपया दूंगा, मतलब 5300 रुपीज दूंगा, समझ गया।
तो उसने बोला ठीक है। तो अब हुआ क्या, जब इवनिंग टाइम हुआ, शाम हो गया, उसने काम नहीं किया आपकी, मतलब कुछ काम आपका बाकी रख लिया, ठीक है, पूरा काम कंप्लीट करके नहीं दिया। तो आप क्या करोगे यहाँ पे 5% के, मतलब आप 5300 के जगह पे क्या करोगे, उसका पैसा काट लोगे, होल्ड करके रखोगे कि ये पहले काम कंप्लीट करना, फिर ये पैसे या ये अमाउंट लेके जाना, राइट। तो यहाँ पे क्लाइम परसेंटेज का मतलब वही है कि यहाँ पे 5% एडवांस देना था, तो आपका एडवांस तो लेके जाएंगे। सपोज मैं स्टील फ्लोर, सपोज मैं अभी एक दो लिंक करके दिखा देता हूँ तो सही रहेगा। मैं दो डाटा में आपको इतना डाटा सारा मैं डिलीट कर रहा हूं ताकि ये करते कैसे हैं ये भी तो पता होनी चाहिए आपको। मैंने डिलीट किया इसको, ठीक है। अब कैसे करते हैं, ये सेम फॉर्मेट है, जब ये तीन सीख जाओगे तो ये सारे आप लिंक करना सीख जाओगे, राइट। अब क्या होगा, अब मैं क्या करूंगा, इक्वल प्रेस करूंगा, राइट। अब कितना एडवांस, कितना 5% देना है, किसका, 100% का, 100 then into 5, और कीबोर्ड में आपको परसेंटेज, शिफ्ट और परसेंटेज, मतलब 5 के साथ परसेंटेज होगा तो शिफ्ट प्रेस करके परसेंटेज को प्रेस करना है, तो आपका ये आ जाएगा, राइट। अब क्या कर रहा, 5% का अमाउंट कितना आएगा, अब फिर मैं इक्वल करूंगा और then total amount into क्या करना है 5% जो मैंने ले रखा है, राइट। तो 5300 रुपया हो गया, देख लिया। अब हमें क्लाइम कितना करना है, 5 है, इससे हम लिंक कर देंगे, राइट। मैंने लिंक कर दिया। रिसीव अमाउंट, रिसीव अमाउंट को हमेशा यहां से लेना आपको, इतना इंटू करेंगे, कितना क्लाइम कर रहे हैं, 5% कर रहे हैं, ये हो गया 5300 हो गया। एडवांस हमें कितना लेना था, 5%, कितना अमाउंट भरना 5300, उसने लिया कितना 5%, 5300। कभी कभी बाय चांस आपके पास पैसे कम पड़ जाता है तो आप क्या करोगे, 4% दोगे, अभी बात करेंगे डिटेल से। फिर इसमें 5% है, फिर इक्वल किया 100 इंटू 5%, किस पे है, स्टील फ्लोर रूफ। आप समझ रहे हैं ना कि स्टील फ्लोर मतलब जो स्टील फ्लोर मतलब ग्राउंड फ्लोर पे अगर खड़े हैं वही स्टील फ्लोर की रूफ, जब ग्राउंड फ्लोर की छत उसने डाल दी आपके कॉन्ट्रैक्टर ने, या हम स्टील फ्लोर में नीचे हैं तो अगर नीचे से ऊपर देखेंगे सीलिंग की तरफ तो स्टील फ्लोर रूफ बोला जाएगा, अगर उसके ऊपर हम खड़े होंगे तो ground floor, on ground floor बोला जाएगा, राइट। तो स्टील फ्लोर रूफ, अगर वो एक छत स्टील फ्लोर का डाल दिया, ठीक है, डाल दिया तो वो कितने परसेंट हमें देना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे तो काम होता है, हमें बाथरूम के लिए प्रोविजन निकालना पड़ता है, नैनी ट्रैप लगाना पड़ता है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के पाइप डालना पड़ता है, सील लगाना पड़ता है, तो वहां पे उस स्टेजेस पे हम 5% उसको अमाउंट देते हैं, राइट, समझ गए। तो इसको अब कैसे करना है फिर अमाउंट का, इक्वल then into कितना करना, ये 5 इक्वल कर दिया, सेम इक्वल, इससे आपको लिंक कर देना है, ठीक है। अब समझ गए, मैंने दोनों करके आपको दिखा दिया सेम। अब क्या इक्वल, फिर से अमाउंट पे आना है, इनटू करनी है, और अभी इसका बेनिफिट क्या है वो सारी चीज मैं आपको आगे भी डिटेल से दिखाऊंगा, ठीक है। अब क्या है, यहाँ पे भी 5% इक्वल 5% है किसका, 100% का इंटू 5%, ठीक है, ये आ गया। फिर सेम एज it is करना है इक्वल, मैं इसलिए करके दिखा रहा हूं कि आप कर पाओ इजी तरीके से, ठीक है। इतना इंटू किया, कितना 5% है इसका, तो ये अमाउंट आ गया। क्लाइम कितना की करना है हमें, 5% करना है, इससे लिंक कर देंगे। आप अमाउंट को भी लिंक कर सकते हो बट ये बेटर रहेगा, इंटू फिर इसका, राइट, ये मेरा लिंक हो गया। अब दो और है 5 5, देखो हर रूफ पे, ground floor roof, first floor, मतलब जितने वो स्लैब डालते जाएंगे उसको हम 5% अमाउंट के हिसाब से देते जाएंगे। हम 5-5% हम इसलिए दे रहे हैं क्योंकि ज्यादा अमाउंट अगर आप दोगे तो क्या है कि आप अगर मोटे अमाउंट बना दोगे, अगर 2 लाख के आपके पास पेमेंट है, आपने 4 शेड्यूलिंग कर दिया 50-50 हजार की, तो आपके काम रह जाएंगे, आपका पूरा काम करके भी नहीं देंगे, कॉन्ट्रैक्टर फरार हो जाएंगे। इसलिए छोटे छोटे अमाउंट पे बांट के दो उसको, ठीक है। और होता क्या एक्चुअली, आप बड़े अमाउंट दोगे, आज लेके गया, दूसरे दिन आएगा 10,000 दे दो, फिर तीसरे दिन आएगा 20,000 लेबर को देनी है। इसलिए छोटे छोटे अमाउंट आपको देने में दिक्कत भी नहीं होगी और आपका काम भी स्मूथली होगा as per site, right. First floor roof, इसका भी सेम इक्वल 100 इंटू 5%, राइट। फिर मैंने किया इक्वल, फिर इसका भी मैं कर ही देता इंटू, आपने सीख गया, इतना सारे मैंने कर दिया तो आप लोग सीख ही गए होंगे, ठीक है। फिर इसका क्या करना है, इक्वल then amount into, इससे लिंक करना है। फिर वही कहानी, फिर से फिर वही कहानी हमें करनी, ये इंटू टोटल अमाउंट का 5%। देखो ये अमाउंट हमारा हो गया, क्या हो गया, ये अमाउंट हमारा हो गया। अब एक तरीका और है, इतना कितना करें, अभी एक इजी तरीका आपको बताता हूँ। सबको पहले मैं लिंक करते जाता हूँ इसको, ठीक है, इनटू, ठीक है, इसको लिंक कर दिया इक्वल, ठीक है, राइट। अब एक तरीका क्या है, हम कितना करें, एक बार तो मैंने फॉर्मूला लगा दी, अब इसको क्लिक करना है और then यहाँ पे आपको मिलेगा फॉर्मूला बार, इसको यहाँ से ऐसे करना है, अब कंट्रोल सी करना है, समझ रहे हैं, कंट्रोल क्या करना है, सी करना है, और then आपको इसके बटन दबा देनी है, दबा दिया, दो बार इसके बटन दबा देना और फिर यहाँ पे आके कंट्रोल भी करना है, ठीक है। अब फिर आगे वाले में भी आके आपको कंट्रोल भी करते जाना है, नहीं ये सेम हो जाएगा, 10% का अलग है, नहीं नहीं नहीं, आपको सेम कर लेना है ऐसे, ठीक है, नहीं तो दिक्कत आ सकती है। हम फटाफट कर देते हैं। इक्वल किया, इक्वल किया, कितना टोटल अमाउंट इंटू 10%, ठीक है। फिर सेम अगर परसेंटेज है तो वो हमारा हो जाएगा, लेकिन हम कर देते हैं, आपको भी इक्वल करना ताकि एरर नहीं आए, क्योंकि एक बार ऑटो शेड्यूलिंग बनने के बाद आपको बार बार छेड़ना नहीं इसको, इंटू इतना, राइट। इसके बाद इक्वल फिर प्रेस करेंगे, टोटल अमाउंट इंटू 10%, ठीक है। फिर इक्वल करेंगे, फिर टोटल अमाउंट इंटू 5%, ठीक है। फिर इक्वल करेंगे, टोटल अमाउंट इंटू 5%, ओके। फिर इक्वल इतना इंटू 5% करेंगे, ठीक है। फिर इक्वल लगाएंगे और then इतना इंटू 5% करेंगे, ठीक है। फिर इक्वल अमाउंट लगाएंगे, टोटल अमाउंट का इंटू, थोड़ी सी आपको ऐसे क्योंकि दिक्कत ना है, इंटू, सॉरी दो बार इंटू हो गया, इंटू कितना है इसका 10%, इतना कर दिया। अब फिर इक्वल लगाएंगे, ठीक है, इक्वल लगा टोटल अमाउंट इंटू 10%, हमारा इतना हो गया, राइट। अब हम क्या करें, सबको लिंक करते जाते हैं। आप देखो ध्यान से, अगर एक दो बार समझ में नहीं आए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ लेना, ठीक है। और ये गारंटी देता हूँ, ये पूरे यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिलेगा, ये मेरी गारंटी है इस चीज की बात की। अगर होती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोलना हाँ है, इस तरह की वीडियो कोई नहीं बनाता, ठीक है। अगर बनाता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना भाई, क्योंकि बहुत ट्रिकी सब ये है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, आप इनको सीख लो, आपके फ्यूचर तक काम आएंगे। फिर मैंने किया, then सबको लिंक इक्वल करके यहाँ पे किया, एंटर किया, सब हमारा लिंक हो गया। अब क्या कितना परसेंटेज था, 100, देखो यहाँ पे 100 पूरा गया। अब 100 कैसे आया, यहाँ पे इक्वल लगा के सम का फॉर्मूला लगाया, इक्वल लगाया सम ब्रैकेट में, इसको सेलेक्ट करके ब्रैकेट में करोगे इंटर प्रेस तो ये पूरा ऑटोमेटिक, या अल्ट प्लस मैं हर वीडियो में बताता हूँ, अल्ट प्लस करोगे तो ऑटोमेटिक ये ले लेगा, अल्ट प्लस ये ऑटोमेटिक ले लेगा। क्लाइम भी 100% हमारा पूरा हो गया। अब आती है अमाउंट की बात, अमाउंट को भी हम करके दिखाई देते हैं, बेटर रहेगा। इक्वल इंटू ये अमाउंट, ठीक है। फटाफट एक बार फिर तो तभी तो मैं शेड्यूलिंग दिखा पाऊंगा, काम आखिर वर्क कैसे करता है ये, ठीक है। तो फिर मैं क्या करूं, इंटू, ठीक है, 5%, ठीक है, फिर इक्वल इंटू ये रह गया आपका 5%, ठीक है, फिर इक्वल, फिर अब इक्वल टोटल अमाउंट पे फिर ये 5% इतना हो गया, राइट। फिर इक्वल टोटल अमाउंट इंटू इतना, फिर इक्वल टोटल अमाउंट इंटू इतना, ठीक है, फिर इक्वल, फिर टोटल अमाउंट इंटू इस वाले से, ठीक है, फिर इक्वल, फिर हम यही करेंगे सेम, ठीक है, फिर मैं सेम करूंगा, ठीक है, इंटू 5%। अब पूरा वीडियो देखना क्योंकि बहुत मेहनत, जब मैं इतना मेहनत कर सकता हूं तो आप लोग क्यों नहीं करोगे, ठीक है। जब मैं इतना मेहनत से वीडियो बनाता हूँ भाई तो आप लोग भी मेहनत करो, क्योंकि मैंने भी मेहनत करके ही सीखा था इतना इंटू, ठीक है। अगर बिल फॉर्मेट में दिक्कत आता वो भी पूछ सकते हो आप लोगों के लिए तो फ्री है, कभी भी पूछ सकते हो, व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने। इंटू इंटू ये, राइट, ये हो गया लिंक। अब देखो टोटल जितना अमाउंट था उससे हमारा रिसीव अमाउंट हमारा मैच किया, राइट, टोटल अमाउंट में मैच किया। ये टोटल अमाउंट कहाँ से लिंक किया है, यहाँ से लिंक किया, इक्वल लगाना वहां पे, यहाँ से करोगे तो टोटल अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। कैसे करते हैं करके दिखाई देते हैं। ये मैं डिलीट किया, क्या किया, अभी हम फिलहाल डिलीट कर देता हूँ। जब एक एक चीज सिखा रहा हूँ तो ये भी सिखा। टोटल अमाउंट कहाँ से लेना, इक्वल प्रेस करना और then आपका टोटल अमाउंट यहाँ पे है, इंटर कर दिया। अब टोटल रिसीव्ड अमाउंट कहाँ से लोगे, ये टोटल रिसीव्ड अमाउंट यहाँ पे टोटल आया, ठीक है। अभी कैसे होता है काम अभी बताता हूँ। अब टोटल बैलेंस अमाउंट कैसे निकालेंगे, टोटल अमाउंट अब माइनस रिसीव्ड अमाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे एक माइनस लग गया, ये पॉइंट देखो माइनस लग गया, ठीक है। या आप जीरो भी पुट कर सकते हो, आप जो भी आपकी इच्छा। अब देखो ये काम कैसे करता है। सपोज 5 एडवांस हमें 5% देना था तो इतना बन रहा था, पहले मैं यहाँ तक रिवाइज किया था। अब मैं ऐसी चैम्बर के बारे में पहले समझा देता हूँ। ऐसी चैम्बर जो हमारा इन्फेक्शन चैम्बर होता है, जो कि अच्छे तरीके से मैन होल की तरह, वो मैन ही होल समझ लो, मैन होल होता है। मैन होल से कनेक्टिविटी एक खुर्रे की होता है, खुर्रे से मैन होल में कनेक्टिविटी होता है और मैन होल से हमारा सीवरेज में जाता है, राइट। इतना तो समझ में आ गया आप लोगों को, ठीक है। तो वो सीवरेज एंड ड्रेनेज वाले पार्ट का काम अगर कर देता है तो 10% अमाउंट उसकी बनती है। पीवीसी ड्रेनेज पाइप, पीवीसी मतलब क्या, ड्रेनेज वाला जो मतलब हमारा जो एक 6 इंची की पाइप हम स्लोपी पाइप डालते हैं, जो कि वो वाला ड्रेनेज पाइप में हमारा सीवरेज तक जाती है, ठीक है। तो वो वाला काम अगर आपका कर देता है तो आपको वहां पे भी 10% अमाउंट, टोटल अमाउंट का 10% देना पड़ेगा। Supply piping and all bathrooms fittings की जो भी सप्लाई पाइपिंग जो ऑल बाथरूम से होता है, सप्लाई पाइपिंग ऑल बाथरूम, समझ रहे। हमारा दो तरह की फिर पाइप आती है, एक इनलेट आती है, एक आउटलेट आती है। ज्यादातर अभी सीपीवीसी में हमारे एज पर site यूज होता है। पहले के जमाने में जीआई पाइप यूज किया जाता था, लेकिन आज के डेट में हर कोई सीपीवीसी पाइप में यूज करता है, राइट। इतना समझ में आया। ओवर हेड टैंक फिटिंग, देखो ऊपर के जो ओवर हेड टैंक फिटिंग होता है आपका, तो उसका चार्जेस जो भी टोटल अमाउंट का बनता है उसका टोटल आपने लमसम में क्या हो या आइटम वाइज पे किया हो तो उसका 5% रुपया, 5% देना पड़ता है। Pressure checking of supply piping, अगर प्रेशर पंप आपने लगा रखा है तो उसका आपको काम अगर करके देता है चेकिंग वुकिंग करके तो 5% देना पड़ेगा। आपका सीवर एंड फेडरल कनेक्शन, हाँ सीवर एंड फेडरल कनेक्शन क्या होता है ये बात कर लो। आपने आपके वहाँ आपके सिटी के अकॉर्डिंग किसी किसी तो समरसेबल की होती है, लेकिन जैसे एज पर दिल्ली की बात करें तो वहाँ यहाँ हमारा सप्लाई पानी होता है, ठीक है। उस सप्लाई पानी को टंकी तक पहुंचाने के लिए तो हमें क्या करना पड़ता है, एक प्लम्बिंग सीवरेज फेडरल कनेक्शन बोलते हैं, क्योंकि एक रोड पे होता है एनजीएल लिखा रहता है, आईजीएल लिखा रहता है उसमें, आईजीएल, ठीक है। आईजीएल वाले आते हैं और फेडरल कनेक्शन के लिए वो नक्शा दिखाते हैं कि यहाँ पे आपके बिल्डिंग का यहाँ पे लोकेशन है, यहाँ पे आपकी है। तो वो क्या होता है कि हमारे मोटर से जो वहां तक जो पानी, मतलब जो एक सप्लाई वाली जो पाइप जो आती है हमारा, वहां पे जो कनेक्शन होता है वही फेडरल कनेक्शन होता है। वहां से कंटिन्यू मोटर तक आती है, मोटर तक, और मोटर काम क्या करती है, वो टाइम टू टाइम पानी आता है, फिर स्टार्ट करो, then वो अपने टैंकी भरने के काम आएंगे, राइट। ये चीज है। Fixing of wall pump, all pumps अगर कर देता है तो 5% देना पड़ेगा। WC WSC upper plates fixing, मतलब ये सारा काम करता है तो 10% देना। हैंड ओवर मतलब सारा काम आपको करके दे दिया तो 10% आपको होल्ड करके रखो। जब आप चेक कर लोगे अच्छी तरीके से कि कहीं हमारा बाथरूम में लीकेज तो नहीं है, सीलिंग से कहीं पानी तो नहीं टपक रहा है, ये हर चीज आपको चेक करने के बाद आपको ये अमाउंट देना होता है हैंड ओवर, राइट। उम्मीद करता हूं कि आपको फुल्ली समझ में आया होगा कि ये शेड्यूलिंग कैसा है। अगर मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा शेड्यूलिंग है। आप लोग अगर मेहनत करते इस शेड्यूलिंग पे या आप अपने कंपनी में काम करते हो तो उम्मीद करता हूँ सबको अच्छा लगेगा ये वीडियो और सबको पसंद आएगा ये फॉर्मेट, ठीक है। तो अब बात करते हैं ये काम कैसे करते हैं। अभी तो काम ये कर रहा है, तो अब सपोज मैंने यहाँ पे जीरो अमाउंट दिया है, इस पे जीरो अमाउंट दिया, अब क्या है परसेंटेज पे काम करेगा ये। अब जीरो अमाउंट दिया, जीरो अमाउंट, क्योंकि एक ही बार तो सारा काम करेगा नहीं, ये सब तो जीरो ही रहेगा आपका, ठीक है। आपको सबसे पहले कितना देना, ये भी जीरो है, 5% एडवांस आपने दिया ये, ठीक है। सपोज अब यहाँ पे भी एक चीज, स्टील फ्लोर रूफ आपका काम कर दिया, 5% कर दिया, ठीक है, 5% कर दिया तो 5% क्लेम करेगा। सपोज उसने 5% काम नहीं किया, अगर स्टील फ्लोर रूफ पे जाके काम करनी थी उसे, जो हमारा जो मतलब जो प्रोविजन होते बाथरूम की, रेन वाटर की वगैरह वगैरह की, उसने कुछ काम गलत कर दिया बाई चांस, तो आप गलती से मतलब आप गुस्से में क्या करोगे, 5% अमाउंट आप नहीं दोगे, क्या करोगे, आपको मन में होगा नहीं कम अमाउंट दूंगा, आपने काम खराब कर दी, तो आप यहाँ पे एक्चुअली क्या करोगे 4%, तो ये 4% के अकॉर्डिंग ये अमाउंट ऑटोमेटिक आएगा, ठीक है। सपोज आपने अब यहाँ पे अब क्या किया, देखो अब कोई काम क्या या आपके कोई वजह है कि आपके पास 5300 रुपया आपके पैकेट में नहीं है, उस टाइम 4240 रुपया था, आपने दे दिया तो 4% हुआ। अब देखो ये दोनों में काम करेगा। अब सपोज आपने यहाँ पे क्या किया, 5% फिर से आएगा तो 5% हम देंगे इस फ्लोर पे। फिर क्या हुआ कि एक छत पे आपने पैसे अमाउंट नहीं दिया, सपोज आपने अमाउंट नहीं दिया, पूरा अमाउंट ही नहीं देगा, तो दूसरे छत पे वो डबल दोगे तो कितना 10% कर दोगे, तो टोटल 10% अमाउंट, ठीक है। तो अब हम 5% का 5% कर देते हैं, इसमें भी हम 5% कर देते हैं, राइट। मैंने कर दिया पूरा अमाउंट। अब क्या है कि कभी कभी क्या है कि ये इसका 5% के अकॉर्डिंग 5300 रुपया बन रहा है, लेकिन मेरे पास है 5200 रुपये, तो ये 5200 अकॉर्डिंग ये पूरा रिजल्ट देगा। टोटल रिसीव अमाउंट ये बता देगा आपको 41,240 रुपया लिया और टोटल बैलेंस 64,760 रुपया हुआ। ये ऑटो शेड्यूलिंग के अकॉर्डिंग काम करेगा, राइट। 5%, अब 4% है, यहाँ पे 5 रिलीज कर सकते हो 5%, तो फिर ये अमाउंट सेम हो जाएगा। फिर उसी तरह ये इस स्टेज पे कितना 5% देना था, 5 आप पुट कर दो सिर्फ, तो इस हिसाब से। अब इस अमाउंट पे 10% देना था, 10 आपने पुट किया तो ये 10% के अकॉर्डिंग अमाउंट दे देगा। आपने देखा कितना इजी है। अब क्या है, अब यही अमाउंट नहीं, अब मैं क्लाइंट के लिए काम करना चाह रहा हूँ, अब क्लाइंट को मैं बताना चाह रहा हूँ कि आपको क्या करना है। आपने अगर लमसम बात किया है, सपोज आपने 3 लाख रुपया बात किया, तो यही बिल फॉर्मेट आपको सेम बनानी है जैसे मैंने बताया, ठीक है। ये सेम आपको बिल फॉर्मेट बनानी है। यहाँ पे अगर 3 लाख में बात हुई तो 3 लाख दे दोगे, 3 पे 50, 50 किया तो उसके अकॉर्डिंग ये रिजल्ट देगा। आप समझ गए, उसके अकॉर्डिंग ये रिजल्ट देगा। ऑटोमेटिक शेड्यूलिंग है, टोटल आपको बता देगा इतना इतना जितना आप पैसे दोगे। तो यहाँ पे आपको माइनस प्लस करने का जरूरत नहीं है। आपने एक बार बना लिया, कितना अमाउंट दिया, सिस्टम खोला या फोन में भी काम करेगा ये सिस्टम, ठीक है। अपने फोन के अंदर आप अगर ये एक्सेल शीट को रखते हो तो फोन के अंदर भी अपडेट कर पाओगे, क्योंकि मैंने खुद अपडेट किया है, खुद मैंने यूज किया है इसे, ठीक है। तो अब क्या है कि यहाँ पे आप क्या करोगे, आप 10% इतना इतना अमाउंट दिया, तो आप देखो टोटल रिसीव आपने इतना किया, टोटल कॉस्ट आपका कितना 3 लाख, टोटल रिसीव अमाउंट इतना है और टोटल बैलेंस अमाउंट इतना बच गया। अब दोनों के इक्वल करके देख लो, अगर लगता है कि गलत है कि क्या है, प्लस, अब then इसको हम प्लस करेंगे इंटर, देखो ये भी 3 लाख टोटल रिसीव्ड प्लस बैलेंस को जोड़ोगे तो टोटल से मैच हो जाएगा, ठीक है। Thank you, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है वाकई में तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा उम्मीद है आप लोगों से, आप लोगों की सपोर्ट चाहिए, प्यार चाहिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।